धमपद गाथा नमबर 39, 29 या 2.9 अपमाद वग्गो ये कथा है जैत्वन पुद्ध बेहार गिये या जैत्वन आराम की सावित्थी की एक वार दो नए भिक्कू बने जो दो सादक आये थे उन्होंने पवज्जा ली पवज्जा का मतलब है कि उन्होंने भिक्कों के साथ रहने का घर छोड़ने का निश्चे किया और सिक्षा ली बुद्ध से भगवान बुद्ध से भगनवान बुद्ध से सिक्षा ग्रण करने के बाद सिक्षा ग्रण करने के बाद विपस्थना सीखने के बाद ध्यान की सारी विधी सीखने के बाद साधना के सारी नियम सीखने के बाद ये दोनों जंगल में चले गए जंगल में जाके वो साथ रहे उन मेंसे जो एक भिक्कू थे उन्होंने बिल्कुल नियम के नुसार पारण किया जैसा बताया वैसा वो करते रहे जब ध्यान का समय होता था ध्यान करते थे जब खाना खटा करने का समय होता था थो खाना खटा करते थे जब सोने का समय होता था तो सोते थे जो दूसरे भिकू थे वो वहाँ कभी आग जलाते कभी जंगल साफ करते, कभी पेड़ काडते कभी ध्यान करते, कभी सोते, कभी उठते, कभी बैठते इस किरिया में वो लगे रहे दोनों विपसना के बाद, वस्सावास खत्म होने के बाद क्योंकि वस्सावास तीन महिने का होता है और चौते महिने में किसी भी समय जा सकते है तो दोनों वस्सावास खत्म होने के बाद भगनवान बुद्ध के, सुगत बुद्ध के, तताकत बुद्ध के पास वो गए वहाँ जाके उन्होंने नमस्कार किया नमस्कार करने के बाद वो बैठे तो उन में से जो भिक्कू पूरे दिन अपना समय कभी आग जलाने में, कभी पानी लाने में कभी फल लाने में, कभी साफ सफाई करने में, कभी नहाने में, कभी दोने में और ध्यान में कम लगाते थे उन्होंने कहा कि ये जो दूसरे भिक्कू हैं ये तो इन्होंने ज़्यादा कुछ नहीं किया ये तो अपना अंदर जौंपणी में चले जाते थे कुटिया में चले जाते थे और वहां सांत पड़े रहते थे कुछ नहीं करते थे जबकि मैंने यहां यह काम किया यह काम किया, यह काम किया जो भग्नवान बुद्ध हैं, सुक्तो हैं उनको तो बॉडी लेंग्वेज से और आवाज की बाइब्रेसन से और सरीर से ये पता चल जाता है कि कौन किस अवस्था में पहुँचा उन्होंने कहा कि अरे भिकू आप ऐसी बात कर रहे हैं ये तो अरत होगे जो भिकू है ये तो अरत होगे और ये तो अब आप से बहुत मीलो आगे चले गए तब उन्होंने ये गाथा जेत्वन राम बुद्भिहार में, जेत्वन में सावित्थी में कही अप मत्तो पमत्तेसु का मतलब है अप मत्तो का मतलब है अप मत्तेसु का मतलब है पिरमादी लोगों में सुत्तेसु बहु जागरु सुत्तेसु का मतलब है जो सोने वालों में जो बहुत साइब लोग है सोने वालों में और बहु जागरु का मतलब है जो जादा जागने वाला है ए बल असंग ये ए बल असंग का मतलब है ए बल और अस दुर्बल घोडे को, वै माने जैसा, सिग घसो, सिग घसो का मतलब है सिग और असो, यानि कि जो सिगर दोडने वाला घोडा है, दुर्बल घोडो के बीच में जो सिगर दोडने वाला तेज दोडने वाला घोडा है, हितवा याती सुमेद सो, हितवा माने होता है, जो हित सब है वो बना है हियो से हियो का मतलब होता है जो समय जा चुका बीत चुका तो हितवा का मतलब है जाता है छोड़कर यानि कि समय चला गया और याती का मतलब है जाता है यानि वो छोड़कर चला गया सुमेद सो जैसे बुद्धी मान व्यक्ति इस पूरी गाथा का मतलब है जो ए प्रमाद वाला व्यक्ति है वो प्रमाद वाले व्यक्तियों में और जो बहुत ज़्यादा सोने वाले लोग है उनमें जागने वाला व्यक्ति है वो ऐसे आगे निकल जाता है जैसे दुरवल घोडों कोई बीच में से कोई तेज चलने वाला गोड़ा आगे निकल जाता है ऐसे ही बुद्धिमान व्यक्ति उन भिक्कों में आगे निकल जाता है इसकी देशना इस परकार है इस परकार इसको समझे कि आपने सुना होगा अंधों में काना राजा यहां वही बात बताई गई है कि अंधों में काना राजा कैसे होता है यानि कि जो बहुत ज़्यादा प्रमादी लोग है जैसे कहीं सारे लोग निकम में हैं सारे लोग वेपचारी हैं सारे लोग जुए में, शराब में जो वैसन हैं उसके अंदर जो कामवासना है उसके अंदर जो चोरी चकारी है या जिसमें लालच है इड़सा है मकारी है इसमें सारे के सारे लोग किसी महले में या किसी घर में या किसी देस में या किसी गाउं में या किसी संग्धन में अगर सारे लोग ऐसे हैं और उसमें एक व्यक्ति ऐसा है जो वैस नहीं है तो वो उन सब में आगे रहेगा वो सब लोगों को उसकी इजित करनी पड़ेगी और सारे लोग उससे डरेंगे ठीक ऐसे जैसे अगर सारे लोग सोने वाले हैं और अग्यानी हैं सुत्तेसु का मतलब है सारे लोग अग्यानी हैं सारे लोग सो चुके हैं और उनमें थोड़ा भी कोई जानकार है। भाहु जागरू का मतबाद बहुत जानकार होता है, अगर ठोड़ा भी जानकार है, तो वो जानकार व्यक्ति, उन सारे अग्ञानियों में, सबसे आगे होगा। ठीक ऐसे, जैसे गाउं के अंदर, अगर सारा गाओं अनपड़ है, सारा गाओं कुरितियों में बसा हुआ है उसमें कोई एक बच्चा या कोई विक्ती या कोई एक औरत या कोई महिला अगर थोड़ी सी भी जानकार है तो वो उसमें आगे रहेगी ठीक ऐसे जैसे सारे गोड़े दुर्बल हैं सारे गोड़े ठके हुए हैं, कमजोर हैं मगर उसमें अगर एक गोड़ा भी थोड़ा तेज दोड़ने वाला है तो वो आगे निकल जाता है ठीक इसी बात को उन्होंने कहा है कि अगर भिक्ती सारे के सारे निर्बल हैं, दुर्बल हैं उनमें अगर कोई एक भिक्व भी ऐसा है जो नियम से चलता है और मेहनत करता है तो वो उन सारे भिक्वों से आगे निकल जाएगा जैसे इन दो भिक्वों में वो भिक्व जिसने नियम से पालन किया जिसने सारा सिस्टम से काम किया जिसने एक एक अक्षर को पालन किया वो अ झाल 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 झाल